Hello everyone, welcome back to GK Codelabs. तो ये वीडियो स्पेसिफिकली उन लोगों के लिए है जो अपने बीटेक के ग्रेजुएशन में बीटेक के थर्ड या फोर्थ ईयर में है, स्पेशली सीएस या आईटी ब्रांच में, और थोड़ी बहुत हेल्प उन लोगों को भी मिलेगी जो सीएस या आईटी में अब अपना करियर प्लान कर रहे हैं। तो देखो यार, फर्स्ट ईयर ऑलमोस्ट सारे ग्रेजुएशन का सेम होता है। सेकेंड ईयर में आपकी ब्रांच के स्पेसिफिक, आप सीएस के हो, आईटी के हो और या इलेक्ट्रॉनिक्स, इलेक्ट्रिकल, सिविल, जो आपकी ब्रांच होती है उसका बेस बनाया जाता है आपके लिए। यहाँ तक ठीक है। ये वीडियो थर्ड और फोर्थ ईयर वालों के लिए क्यों मैं बना रहा हूँ, क्योंकि ये एक्चुअली टाइम है जहाँ पे बहुत सी इंपॉर्टेंट चीज़ें, चांसेस हैं कि आप लोग मिस कर जाओ या उतना अवेयर ना होने की वजह से आपको बाद में ये चीज़ प्रॉब्लम हो। तो उस पार्ट पे मैं थोड़ा सा फोकस आप लोग का लाना चाहता हूँ। तो अब थर्ड और फोर्थ ईयर पे आ जाते हैं सी एस I T में। थर्ड और फोर्थ ईयर में आपको सी एस और I T आजकल जो सिनेरियो चल रहा है उसमें थोड़ा सा डीपली घुसाया जाता है, और ये बहुत ही रैपिडली चेंजिंग इंडस्ट्री है, तो इसीलिए इसका करिकुलम बहुत जल्दी जल्दी अपडेट भी होता रहता है, नई नई चीज़ें आती रहती हैं। बेस तो सारी चीज़ें वैसी रहती हैं, बट नई नई चीज़ें आती रहती हैं। फॉर एग्जाम्पल, जैसे आप लोग जानते हो आजकल A I, M L, N L P, data, cloud, इन सब चीज़ों का एरा है। तो अब मोस्टली यूनिवर्सिटीज़ सिक्स्थ या सेवेंथ सेम से ही इन सब्जेक्ट्स को लाने लगती हैं। अब कितना डीपली कौन सी यूनिवर्सिटी कितना डीपली कितने अच्छे से पढ़ाती है, दैट डिपेंड्स, बट ये टॉपिक्स आपकी नज़रों के सामने आने लगते हैं। तो ये वीडियो बस समय रहते अवेयर करने के लिए है आपको, क्योंकि जो आप अभी थर्ड ईयर फोर्थ ईयर में सीखने वाले हो उसको लाइटली मत लेना, क्योंकि आगे चल के अगर आपका इंटरेस्ट आईटी या फिर टेक्नोलॉजी इंडस्ट्री में ही रहने का है, आपका पैशन ही वो है, तो ये सारी पढ़ाई जो अभी आप ध्यान दे लोगे ये आपको आपका पहला करियर चूज करने में बहुत हेल्प करेगी। देखो, सीखोगे बाद में भी, पैसा दे के सीखोगे, टाइम वेस्ट करके सीखोगे, सीखना यही है, इंडस्ट्री यही है, आगे और भी चेंजेस आएंगे, पर आप अगर अभी आपकी यूनिवर्सिटी लेकर के आ गई है वो करिकुलम आपके थर्ड और फोर्थ ईयर में, तो उस चीज़ को लाइटली मत लेना, स्पेशली जो मेन मेन चीज़ें चल रही हैं इंडस्ट्री में। अभी मैं आपको दिखाता हूँ, अभी के मैंने कुछ करिकुलम्स की कुछ कुछ यूनिवर्सिटी के उठाए हैं और उसमें मैं देख रहा हूँ already six sem, seventh sem, eighth sem में वो सारे टॉपिक्स जिनकी आजकल डिमांड है वो ऑलरेडी करिकुलम में आ चुके हैं, और आज से नहीं काफ़ी टाइम पहले से आ रहे हैं और अच्छी खासी डिमांड है। बट सिर्फ अवेयर ना होने से कि चलो ठीक है थर्ड ईयर है, फोर्थ ईयर है, बाद में देख लेंगे, चल लेंगे, अगर अभी के अभी अगर बेस आपका मजबूत हो गया तो इफ़ नथिंग आप फर्स्ट कदम रखने में आपको काफ़ी सारी चीज़ें ऑलरेडी क्लियर होंगी। अब कुछ एग्जाम्पल्स के तौर पे बताता हूँ। अभी आप ये सिलेबस देखो, ये एक यूनिवर्सिटी का मैंने अभी का करिकुलम उठाया है। अभी फर्स्ट सेमेस्टर जैसे मैंने बताया बेसिक चीज़ें वैसे ही रहती हैं, physics, cycle we can ignore, हम स्पेशली आईटी की बात कर रहे हैं। तो आप थर्ड सेमेस्टर से ही देखिए, Statistical foundation for big data, ये सब कुछ सालों पहले अगर आप देखोगे तो ये सारी चीज़ें नहीं थी, करिकुलम अपडेट हो रहा है। बट इतनी इंपॉर्टेंट चीज़ें, डेटा स्ट्रक्चर एंड एल्गोरिदम्स, ये मोस्टली काफ़ी पहले से ही आपके आईटी करिकुलम में रहता है और अगर थोड़ा भी बंदा सीरियस रहता है तो इसका बेस तो अपना बनाता ही है। तो जितना आप मजबूत कर लो उतना आपका करियर आगे अच्छा जाने वाला है। सो, अभी हम अभी वो बज वर्ड्स वाली जो चीज़ें हैं जो आपको क्विक जंप दे सकती हैं उनकी बात करते हैं। डीएसए तो जितना आप चाहो उतना पढ़ लो कम है, पर अभी आप देखो बिग डेटा फाउंडेशन आपका थर्ड सेमेस्टर में ही आ गया है। अभी मैं इसके साथ साथ आज की ट्रेंडिंग जॉब्स भी दिखाऊंगा ताकि अगर कोई थर्ड ईयर फोर्थ ईयर वाला देख रहा है तो आप देख लो अभी एज ऑफ नाउ अगर आप ग्रेजुएट हो तो आपसे वही सारी चीज़ें एक्सपेक्ट होंगी जो आपके करिकुलम में है, तब लगेगा टाइम से पढ़ लेते हैं। क्योंकि देखो एडवांस ट्रेनिंग बाद में अगर करो वो सारी चीज़ें तो उसमें सीखने की तो कोई लिमिट ही नहीं है, पर ऐसी चीज़ को अभी इग्नोर करके बाद में तो भूल जाना है, बाद में फिर स्क्रैच से स्टार्ट करोगे या बहुत कम नॉलेज होगी। देखते हैं आगे। देखो जी पाइथन फॉर डेटा साइंस आपका फोर्थ सेमेस्टर में ही आ गए, तो सेकेंड ईयर ही चल रहा है अभी, फिफ्थ सेमेस्टर में आते हैं तो कंप्यूटर नेटवर्क्स, उस समय तो एक बस घास फूस की तरह सब सीखते जाते हैं, पर ये कंप्यूटर नेटवर्क्स अभी आगे क्लाउड में जाओगे इतना काम आने वाला है, वहाँ की सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी अगर ये बेस क्लियर रहेगा आपका। तो इंट्रोडक्शन टू आर्टिफिशियल, चलो ये तो इंट्रो है, मतलब ऐसे तो आप पढ़ सकते हो कहीं से भी, पर ऑब्वियसली अगर कोई डेडिकेटेड सब्जेक्ट है उसको आपको ज़्यादा अच्छे से आपका बेस बनाएगा। देखो सिक्स सेमेस्टर में ही बिग डेटा एनालिटिक्स आ गया है। भले ही मैं ये नहीं कह रहा कि आप इसमें परफेक्ट हो जाओगे अभी थर्ड ईयर फोर्थ ईयर में, पर आपको मोस्ट ऑफ द ट्रेंडिंग चीज़ों का आपको पहले से ही आइडिया रहेगा, कितनी अच्छी बात है। फिर आगे सिक्स एंड सेवन सेमेस्टर, चलो एनीवेज ये एक सिलेबस था। अभी मैं एक और यूनिवर्सिटी का करिकुलम दिखाता हूँ आप देखो ये सिक्स सेमेस्टर का करिकुलम है एक और यूनिवर्सिटी का। देखो यहाँ पे सिक्स सेमेस्टर में ही machine learning, software testing, NLP natural language processing, big data और प्रैक्टिकल्स आपके आए हुए हैं अमेजॉन वेब सर्विसेज पे, one of the most trending cloud vendor. और अभी अगर आप एक वैसे ही जनरली बता रहा हूँ, ये काम आप खुद भी कर सकते हो। अगर मैं जनरली यहाँ पे देखता हूँ, देख लो आप एनएलपी की कितनी जॉब्स आई हुई हैं, मैंने आपको दिखाया आई थिंक सिक्स सिक्स या सेवन सेमेस्टर में था। एनएलपी, एलएलएम इंजीनियर, आपको पता ही है नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग के। अब देखो इसके डिमांड के वो चीज़ पे मत जाना कि इसमें सिक्स ईयर एक्सपीरियंस मांग रहे हैं, एट ईयर एक्सपीरियंस, वो टाइम की बात है। इसमें अगर आप परफेक्ट हो तो अगर आप कैंपस प्लेसमेंट में भी जा रहे हो और इस चीज़ में परफेक्ट हो तो ऑब्वियसली कंपनीज को ज़रूरत है इन चीज़ों की, आप उसी समय अपनी नॉलेज शो कर दो। अब यहाँ पे big data, big data developer देख लेते हैं। देखिए आप data engineer, big data engineer, line लगी हुई है जॉब्स की और अच्छी कंपनियों में, ऑटोडेस्क, आईबीएम, जेनपैक, मास्टर कार्ड, एटलासियन। अब इन सब चीज़ों पे मत जाना कि ये सीनियर डेटा इंजीनियर है, मैं एग्जांपल दिखा रहा हूँ। आपके जो लास्ट फोर सेमेस्टर्स के सब्जेक्ट्स हैं उनको एक बार क्या जाता है, सैटरडे संडे बैठे हो एक बार उनको सर्च करो क्या सिनेरियो है करंट मार्केट में, तो आपको उन चीज़ों की इंपॉर्टेंस पता चलेगी और आप समय रहते अपना जो बेस है वो और अच्छे से बना पाओगे। तो ये थी छोटी सी टिप, और ध्यान रखना। और अगर आप देख रहे हैं और आपके जो जानने वाले हैं और आपके मे बी बच्चे हैं जो अभी नया नया एडमिशन लिया है या सेकेंड ईयर थर्ड ईयर में है, तो उनको अगर आप करा सकते हो तो उनको भी ये चीज़ अवेयर कराओ कि थोड़ा सा मतलब स्पेशल ध्यान दें ऐसी चीज़ों पे जो आप देख रहे हो जिनकी जॉब डिमांड है, तो एक कॉन्फिडेंस ही अलग होगा जब आप पहला कदम रखोगे आईटी में। तो बस इतना ही रखते हैं इस वीडियो के लिए, आगे मैं और भी ऐसी टिप्स देता रहूँगा। तब तक के लिए thank you, please subscribe to GK Codelabs.